गांव में रहने वाला एक नौजवान लड़का पुरानी बुरी यादों को न भूल पाने और एक ही चीज के बारे में बार बार सोचने की आदत से परेशान था। अगर उसे कोई कुछ कह देता या फिर उसके साथ कुछ थोड़ा सा भी गलत हो जाता है तो वो बस उसी की एक घटना के बारे में पूरे दिन सोचता रहता है। वही बात उसके दिमाग में हर समय घूमती रहती। फिर वो या तो अपने साथ हुई किसी बुरी घटना के लिए अपनी किस्मत और भगवान को कोसता रहता था या फिर अपने मन में उस इंसान से बदला लेने के ख्याली पुलाव बनाते रहता था जिसने उसे कुछ कह दिया था या उसके साथ कुछ गलत किया था। अपने इस ज्यादा सोचने की आदत की वजह से ना तो लोगों के साथ उसके अच्छे रिश्ते थे और ना ही वह किसी काम को अच्छे से कर पाता था। वो हर समय तनाव और मानसिक अशांति की स्थिति में रहता था। उसकी ऐसी हालत को देखकर उसके एक मित्र ने उसे सलाह दी कि यहाँ पास के ही एक बौद्ध मठ में एक साधु रहता है, तुम उनके पास जाओ, वो तुम्हारी इस मानसिक समस्या का कोई न कोई समाधान अवश्य बता देंगे। वो नौजवान लड़का साधु के पास जाता है और अपनी समस्या उन्हें बताता है कि कैसे वो एक ही घटना के बारे में बार बार सोचता रहता है और पुरानी बुरी बातों को, यादों को भूल नहीं पाता। लड़के की समस्या सुनने के बाद साधु वहां से उठकर मठ के अंदर चले जाते हैं। साधु का बिना कुछ उत्तर दिए उठकर चले जाना लड़के को कुछ अजीब सा लगता है, लेकिन वो फिर भी वहीं बैठा रहता है। थोड़ी देर बाद वह देखता है कि साधु मिट्टी के गिलास में पानी भरकर उसकी तरफ चले आ रहे हैं। साधु लड़के के पास आकर खड़ी हो जाते हैं तो लड़का भी उनके सामने खड़ा हो जाता है। साधु लड़के से पूछते हैं, बताओ इस ग्लास का वजन कितना होगा? लड़के ने कहा, मैं एकदम सटीक तो नहीं बता सकता, लेकिन इस ग्लास का वजन बहुत ही कम है। अब साधु ने गंभीर होकर कहा, मेरा प्रश्न ये है कि अगर मैं इस ग्लास को थोड़ी देर तक ऐसे ही पकड़कर खड़ा रहूं तो क्या होगा? लड़के ने कहा, कुछ भी नहीं। फिर पूछा, अगर मैं इस गिलास को इसी तरह एक घंटे तक पकड़कर रखूं तो क्या होगा? तो लड़के ने कहा, आपके हाथ में दर्द होना शुरू हो जाएगा। साधु ने फिर प्रश्न किया, अगर मैं इस ग्लास को ठीक इसी तरह पूरे दिन पकड़कर रखूंगा तब क्या होगा? आपके हाथ में बहुत ही भयंकर दर्द होना शुरू हो जाएगा। आपका हाथ सुन्न भी हो सकता है। आपकी मांसपेशियों में भारी तनाव आ सकता है और यहां तक कि आपके हाथ को लकवा भी मार सकता है। लड़के ने गंभीर शब्दों में कहा। साधु ने कहा, बहुत बढ़िया, लेकिन क्या इस दौरान ग्लास का वजन बदला? लड़के ने कहा, नहीं। तब साधु ने पूछा, वजन तो नहीं बढ़ा, पर तब भला हाथ में दर्द और मांसपेशियों में तनाव क्यों आया? बहुत समय तक पकड़े रहने के कारण लड़के ने जवाब दिया। साधु ने फिर प्रश्न किया, अब इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए मैं क्या करूं? ग्लास को नीचे रख दीजिए, लड़के ने कहा। जी बिल्कुल सही, और जीवन की परेशानियां भी कुछ इसी तरह होती हैं। इन्हें कुछ देर तक अपने दिमाग में रखो और लगेगा कि सब कुछ ठीक है। उनके बारे में ज्यादा देर तक सोचो और तुम्हें पीड़ा होने लग जाएगी। और इसे और भी देर तक अपने दिमाग में रखो, फिर ये तुम्हें आसानी से पागल करने लग जाएगा और तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। साधु ने लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहा, अपने जीवन की पिछली गलती को और घटनाओं के बारे में सोचना जरूरी है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है उनसे सीखकर आगे बढ़ना। अगर तुम एक ही बात को पकड़कर बैठे रहते हो तो ठीक उस ग्लास की तरह ये भी तुम्हारे जीवन में दर्द पैदा कर देगा।
अगर तुम आज अपने अतीत को लेकर बैठे रहते हो तो ये आज भी तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा और फिर तुम भविष्य में इसके लिए पश्चाताप करोगे। तुम अपने अतीत के लिए जैसा इंसान बनना चाहते हो या फिर जिन गलतियों के लिए कर रहे हो तो तुम आज से ही वैसा इंसान बनने का प्रयास करो और कोशिश करो कि आज तुम वैसे ही गलतियां ना करो जिसके लिए तुम्हें भविष्य में पछताना पड़े। इसलिए चिंता करना बंद करो और अपने आज के कर्मों पर ध्यान करो, क्योंकि चिंता व्यक्ति को उसकी चीता तक ले जाती है। ऐसे ही और रोचक जानकारी के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।